नमस्ते बच्चों, आज हम पढ़ेंगे विषय सामाजिक विज्ञान भूगोल के अध्याय चार मानचित्र। बच्चों, वैसे तो हमेशा हम पढ़ाई ही करते हैं, तो आज भी पढ़ाई ही करना है क्या आप लोगों को कक्षा में? आज हम पढ़ाई नहीं करते, आज हम मानचित्र के बारे में जानते हैं, ठीक है? मानचित्र क्या होता है आप लोगों को पता है? कभी सुने हैं आप लोग? किसको बोला जाता है मानचित्र? चलिए मैं आप लोगों को बताती हूँ। आप लोग पहले ग्लोब के बारे में पढ़े हैं या जानते भी होंगे, है ना? ग्लोब क्या होता है? ग्लोब में दिशा रहता है, और क्या होता है ग्लोब में? हमको धरती के बारे में ग्लोब से हम अध्ययन कर सकते हैं कि हमारी धरती कैसी है, कहाँ पे कौन सा देश है, कहाँ पे कौन सा देश नहीं है। तो बच्चों, जो ग्लोब रहता है वो गोलाकार सतह पर होता है। गोलाकार सतह को हम एक चपटी सतह पर क्या करते हैं, पैमाने के माध्यम से रेखा चित्र द्वारा दर्शाते हैं। उसी को ही हम क्या बोलते हैं, मानचित्र बोलते हैं। बच्चों, जब हम पूरी पृथ्वी का अध्ययन करना चाहते हैं तो ग्लोब का उपयोग करते हैं, वह बहुत ही उपयोगी होता है हमारे लिए। लेकिन जब पृथ्वी के एक भाग का हम अध्ययन करते हैं, जैसे अपने देश का, या फिर सिर्फ हम अपने राज्य के बारे में, या अपने जिलों के बारे में, या सिर्फ हम कौन से शहर में रहते हैं उसके बारे में हम जानना चाहते हैं, या हम कौन से गांव में रहते हैं, हमारा हमारे गांव का क्षेत्रफल क्या है, किन दूसरे गांव से वो जुड़ा हुआ है, ये जब हम जानना चाहते हैं तो इसके लिए ग्लोब ज़्यादा उपयोगी साबित नहीं होता है। हम ग्लोब की मदद से इसके बारे में हम पता नहीं लगा सकते हैं। इसलिए ऐसी स्थिति में हम क्या करते हैं, मानचित्र का उपयोग करते हैं। मानचित्र पृथ्वी की सतह को क्या करती है, पैमाने के माध्यम से चपटी सतह पर दर्शाती है।
गोलाकार सतह को बच्चों पूरी तरह से चपटा करना असंभव होता है। जैसे कि मान लीजिए एक गेंद है है ना? अब एक गेंद को आप बीच से काटते हैं तो उसकी एक सतह चपटी होती है और एक सतह उभरी हुई होती है। तो जब कभी आप उसको माप करेंगे चपटी सतह का और उभरी हुई सतह का तो दोनों के ही जो माप आएँगे वो भिन्न भिन्न आएँगे। दोनों सतह का जो माप रहेगा वो एक जैसा नहीं रहेगा। बच्चों, मानचित्र हमारी विभिन्न ज़रूरतों के लिए आवश्यक है। कुछ मानचित्र छोटे क्षेत्र को और कुछ मानचित्र कुछ तथ्यों को दर्शाते हैं। बच्चों, दूसरे मानचित्र में एक बड़ी किताब की तरह तथ्य हो सकते हैं, जैसे कि बहुत बड़ी सी किताब की तरह होती है और उसमें अलग-अलग मानचित्र होते हैं, अलग राज्यों के, अलग देशों के। जब बहुत से मानचित्रों को एक साथ रख दिया जाता है तब उससे एक एटलस बनता है। एटलस भी विभिन्न प्रकार के होते हैं और उनके भी पैमाने अलग-अलग मापों पर आधारित होते हैं। मानचित्र से एक ग्लोब की अपेक्षा हमें ज़्यादा जानकारी प्राप्त होती है, क्योंकि एक पूरे ग्लोब में पूरी धरती के बारे में हम जानते हैं। लेकिन मानचित्र मैंने आप लोगों को अभी बताया कि एक शहर का भी हो सकता है, जिलों का हो सकता है, गांव का हो सकता है, है ना। बच्चों, मानचित्र कुछ प्रकार के होते हैं। जैसे पहला है भौतिक मानचित्र। इसमें क्या होता है, पृथ्वी की प्राकृतिक आकृतियां जैसे कि पर्वत है, पठार, मैदान, नदियां, महासागर, ये सबको जो मानचित्र दर्शाते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, भौतिक मानचित्र या उच्चावच मानचित्र। इसी प्रकार राजनीतिक मानचित्र भी होता है। राजनीतिक मानचित्र के अंतर्गत बच्चों राज्यों, नगरों, शहरों तथा गांव और विश्व के विभिन्न देश व राज्य उनकी सीमाओं को दर्शाया जाता है। तो ऐसे मानचित्र जिसमें क्या होता है, राज्य, नगर, शहर या फिर देशों की सीमा, राज्यों की सीमा को दर्शाया जाए उसे राजनीतिक मानचित्र कहा जाता है। बच्चों, अगला है थीमेटिक मानचित्र। कुछ मानचित्र विशेष जानकारियां प्रदान करते हैं बच्चों, बच्चों जैसे कि सड़क, वर्षा के बारे में बताते हैं, उद्योगों का एक अपना अलग मानचित्र होता है, है ना, या फिर।
नदियाँ हैं, ये सबको बताने वाले जो मानचित्र हैं वो क्या कहलाते हैं? थीमेटिक मानचित्र कहलाते हैं। बच्चों, मानचित्र का जो नामकरण है वो उसमें कौन सी सूचना दी गई है उसके आधार पर किया जाता है। जैसे कि मैंने अभी बताया भौतिक मानचित्र, इसमें पृथ्वी की आकृतियों को रखा जाता है। राजनीतिक में, इसमें राजनीतिक मानचित्र में शहर नगरों के क्या रहते हैं, सीमाएँ रहती हैं, या उस राज्य के बारे में बताया गया होता है कि उस राज्य में कहाँ पर कौन सा जिला स्थित है, कौन सा नगर स्थित है। बच्चों, मानचित्र के तीन घटक होते हैं, दूरी, दिशा और प्रतीक। यानी कि मानचित्र जब हम बनाते हैं या मानचित्र बनता है तो उसमें इन तीन चीजों को ध्यान दिया जाता है। दूरी, मानचित्र एक आरेखण होता है, है ना, यानी कि आरेख के द्वारा दर्शाया जाता है, जो कि पूरे विश्व या उसके एक भाग को छोटा कर कागज के एक पन्ने पर दर्शाता है। जैसे कि हमारा शहर है या हमारा गांव है, वो इतना बड़ा सा गांव है, उसे क्या किया जाता है, एक छोटे से कागज पे दर्शाया जाता है। यह कह सकते हैं बच्चों की जो मानचित्र होता है वो छोटे पैमाने पर खींचा गया एक प्रारूप है, लेकिन इसे इतनी सावधानी से छोटा किया जाता है ताकि जो स्थानों के बीच की दूरी है वो क्या हो, वास्तविक हो। जैसे कि आपके गांव में आपके स्कूल से आपके घर की दूरी दो किलोमीटर है, लेकिन अगर उसी को हम मानचित्र पे क्या कर दें जाए, पाँच किलोमीटर अगर दर्शा दें तो यह क्या होगा, गलत होगा। तो इसलिए जब मानचित्र को छोटा किया जाता है तो दूरी का भी ध्यान रखा जाता है, वास्तविक दूरी का। जब जब कागज पर एक छोटी दूरी स्थल की बड़ी दूरी को व्यक्त करती हो, इसलिए इस उद्देश्य के लिए एक पैमाना चुना जाता है। कागज में क्या किया जाता है बच्चों, बड़ी सी जगह है उसको हम एक छोटे से कागज में क्या करते हैं, दर्शाते हैं। तो हम बड़ी सी दूरी को क्या करते हैं, छोटी दूरी में बदल देते हैं, ताकि जो उसकी वास्तविक दूरी है वो क्या हो, वही की वही रहे, वो बदले ना।
पैमाना स्थल पर वास्तविक दूरी तथा मानचित्र पर दिखाई गई दूरी के बीच का अनुपात होता है। बच्चों, जिस पैमाने में हम मानचित्र को बनाते हैं, वह क्या होता है? वास्तविक दूरी और मानचित्र में दिखाई गई दूरी दोनों के बीच का अनुपात होता है। जैसे कि आपके विद्यालय और आपके घर के बीच की दूरी 10 किलोमीटर है, जिसे मानचित्र पर दो सेंटीमीटर व्यक्त किया गया, यानी कि मानचित्र पे उसको दिखाते समय, दर्शाते समय दो सेंटीमीटर लिख दिया गया है। तो इससे, इसका मतलब ये निकलता है कि जो मानचित्र में एक सेंटीमीटर दूरी ली गई है, वो स्थल के पाँच किलोमीटर दूरी के बराबर है। बच्चों, जब बड़े क्षेत्रफल वाले भागों जैसे महाद्वीपों या फिर देश हैं, इनको कागज़ पर दिखाना होता है, तब हम लोग छोटे पैमाने का उपयोग करते हैं। उदाहरण के लिए पाँच सेंटीमीटर मानचित्र पर हम महाद्वीप या देशों को दर्शाने के लिए उनकी दूरी क्या लेते हैं? पाँच सेंटीमीटर। और स्थल की दूरी कितनी होगी? 500 किलोमीटर। उसको हम कितना मान लेते हैं कि ये पाँच सेंटीमीटर है। इस मानचित्र को बच्चों छोटे पैमाने वाला मानचित्र बोलते हैं, यानी कि वो बड़ी दूरी को, वास्तविक दूरी को एक छोटे से पैमाने में दर्शाते हैं। और बड़े पैमाने वाला मानचित्र में क्या होता है? छोटी दूरी को क्या किया जाता है? बड़ी दूरी में या बड़े पैमाने में दर्शाया जाता है। जैसे कि एक छोटे क्षेत्रफल वाले भाग जैसे आपके गाँव या शहर को कागज़ पर दिखाना होता है, तब क्या किया जाता है? बड़े पैमाने का उपयोग करते हैं। जैसे स्थल पर 500 मीटर दूरी है, उसको मानचित्र पे 5 सेंटीमीटर दर्शाया गया, तो इसको क्या बोला जाता है? बड़े पैमाने वाला मानचित्र। बच्चों, जो बड़े पैमाने वाला मानचित्र होता है वो छोटे पैमाने वाले मानचित्र की अपेक्षा अधिक जानकारी देता है, उससे हमें ज़्यादा जानकारी मिलती है। देखिए बच्चों, यह एक गाँव का मानचित्र है। इसमें यहाँ पे आपको दिशा दिया हुआ दिखाया गया, एक तीर के, तीर से उत्तर दिशा लिखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए फलोद्यान है, यहाँ पे करीम का घर है, शीला का घर है, विकास का घर है, ये कुआँ है इस गाँव का, इस गाँव में विद्यालय यहाँ पे, यानी कि एक बड़े से गाँव को एक छोटे से मानचित्र पे दर्शाया जा रहा है। गाँव की जो दुकानें हैं यहाँ पर हैं, ठीक है, सामुदायिक केंद्र है, गाँव पे एक यहाँ पे पेड़ है। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे पैमाना दिया हुआ है, एक सेंटीमीटर बराबर दस मीटर, यानी कि मान लो करीम का घर और शीला का घर, दोनों के बीच की दूरी कितनी दी हुई है? पाँच सेंटीमीटर दी हुई है। तो वास्तविक दूरी कितनी हो जाएगी? दोनों के घर के बीच की वास्तविक दूरी पचास मीटर होगी, ठीक है।
जी। जी।
अब बच्चों अगला है दिशा। हमको मानचित्र बनाते समय दिशा का भी ध्यान रखना पड़ता है। अधिकतर मानचित्रों में ऊपर दाहिनी तरफ तीर का निशान बना होता है, जैसे यहाँ पे मानचित्र में बना था ना ये तीर का निशान, दाहिनी तरफ देखिए उत्तर दिशा लिखा हुआ है, तो मानचित्रों में ऊपर दाहिनी तरफ तीर का निशान बना होता है जिसके ऊपर ऊ लिखा होता है। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देख रहे हैं ऊ। यह तीर का निशान उत्तर दिशा को दर्शाता है, मतलब यह तीर का निशान किसको दर्शाता है कि ये दिशा कौन सी दिशा है? उत्तर दिशा है, और इसे उत्तर रेखा कहा जाता है। जब आप उत्तर के बारे में जानते हैं बच्चों, तो दूसरी दिशाओं के बारे में भी आप पता लगा सकते हैं। जैसे कि अगर यह दिशा उत्तर हो गई तो ये दक्षिण होगी, देख रहे हैं। उसके बाद ये पूरब हो जाएगी और ये पश्चिम हो जाएगी। बच्चों, चित्र में चार मुख्य दिशा है, है ना? उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम। इन्हें ये क्या है? प्रधान दिग् बिंदु कहे जाते हैं। इन्हें क्या कहा जाता है? प्रधान दिग् बिंदु कहा जाता है। बीच में चारों दिशाओं के बीच में और चार दिशाएँ हैं, जैसे कि उत्तर और पूर्व के बीच में एक और दिशा है जिसे उत्तर पूर्व दिशा बोलते हैं। यहाँ पे उत्तर और पश्चिम के बीच में एक दिशा है जिसको उत्तर पश्चिम दिशा बोला जाता है। पश्चिम और दक्षिण के बीच वाली दिशा क्या कहलाती है? दक्षिण पश्चिम दिशा कहलाती है। पूर्व और दक्षिण के बीच की वाली दिशा दक्षिण पूर्व दिशा कहलाती है। बच्चों, ये जो बीच वाली दिशाएँ होती हैं, इनकी मदद से हम किसी भी स्थान का सही पता लगा सकते हैं।
बच्चों, देखिए यह जो चित्र है आपकी पुस्तक में दिया हुआ है, ये दिक् सूचक का चित्र है। इसकी सहायता से किसी भी स्थान की दिशा का पता लगा सकते हैं। दिक् सूचक एक यंत्र होता है जिसकी सहायता से मुख्य दिशाओं का पता लगाते हैं। इसमें एक चुंबकीय सुई होती है जिसकी दिशा हमेशा कहाँ रहती है? उत्तर दक्षिण दिशा में होती है। देखिए ये सुई आप देख रहे हैं ना दिक् सूचक में, एक सुई इसकी ये चुंबकीय सुई होती है जो हमेशा एक सुई इसकी उत्तर की तरफ रहती है और एक दक्षिण की तरह होती है। बच्चों, अब हम तीसरे घटक को जानते हैं, मानचित्र के प्रतीक। यह किसी भी मानचित्र का प्रमुख घटक हो सकता है। किसी भी मानचित्र पर वास्तविक आकार एवं प्रकार में विभिन्न आकृतियों जैसे भवनों, सड़कों, पुलों, वृक्ष है, रेल की पटरियां हैं, कुएं हैं, ये सब दिखाना संभव नहीं होता। जैसे कि बच्चों, हम किसी गांव या शहर का क्या बनाते हैं, मानचित्र बनाते हैं, तो वहाँ पे जो भवन बने हुए हैं, रेल की पटरियां बनी हुई हैं, सड़क जिस तरीके से हम देखते हैं, अगर मानचित्र में बिल्कुल सेम वैसा ही बनाएं तो क्या हम मानचित्र पे एकदम बिल्कुल उसी तरीके से उसको दर्शा सकते हैं क्या? नहीं, ये संभव नहीं हो पाता। इसलिए हम क्या करते हैं, प्रतीक का उपयोग करते हैं। इनको हम दर्शाने के लिए निश्चित अक्षर, छायाओं, रंगों, चित्रों और रेखाओं का उपयोग करते हैं, जिससे हम एक बड़ी सी जगह को छोटे कागज पर क्या करें, छोटे-छोटे रूप में दर्शा सकें। ये प्रतीक जो होते हैं बच्चों, वो कम स्थान में अधिक जानकारी हमको प्रदान करते हैं। लेकिन यह अधिक जानकारी हमको कम कब प्रदान कर पाएंगे? जब हम इसके बारे में जानेंगे। इन प्रतीकों के इस्तेमाल द्वारा मानचित्र को आसानी से हम खींच सकते हैं और इनका अध्ययन भी बहुत आसानी से हम कर सकते हैं। अगर आप एक क्षेत्र की भाषा को नहीं जानते हो, है ना, और आप वहां जाकर के किसी से भी कुछ पूछते हो, आप उस क्षेत्र की भाषा नहीं जानते हो, लेकिन अगर आप वहां जाके किसी से पूछते हो, वो तो अपनी भाषा में आपको बताएंगे, तो क्या आप समझ पाएंगे क्या? नहीं समझ पाएंगे।
नहीं।
लेकिन अगर आप इन चिन्हों को जानेंगे, प्रतीकों को जानेंगे, तो उसकी सहायता से आप मानचित्र द्वारा क्या कर सकते हैं, जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
मानचित्र की विश्वव्यापी भाषा होती, यानी कि जो अभी हम जानकारी मानचित्र के बारे में पा रहे हैं, ये सारी जानकारियाँ पूरे विश्व में एक समान होती है। इससे हम सभी को या सभी जगहों को क्या कर सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं।
जी।
इन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति है। ये रूढ़ प्रतीक कहे जाते हैं। बच्चों, ये जो प्रतीक होते हैं मानचित्र के, ये विश्वव्यापी यानी कि पूरे विश्व में यही प्रतीक चलते हैं, इसलिए इन्हें क्या बोला जाता है, रूढ़ प्रतीक बोला जाता है। बच्चों, इसके अतिरिक्त मानचित्र में रंगों का भी उपयोग किया जाता है, जैसे कि नीले रंग का उपयोग किया जाता है जलाशयों को दर्शाने के लिए, भूरे रंग का उपयोग किया जाता है पर्वतों को दर्शाने के लिए, पीले रंग का उपयोग किया जाता है पठारों को दर्शाने के लिए। अगर किसी मानचित्र में कहीं आप हरा रंग देखें तो आप हरे रंग को देख करके समझ जाइएगा कि वह वहाँ पे क्या है, मैदान है, क्योंकि हरे रंग से मैदानों को दर्शाया जाता है। देखिए बच्चों, यहाँ पे इस चित्र में दिया हुआ है रेलवे लाइन, ठीक है। रेलवे लाइन की जो बड़ी लाइन है उसको इस तरीके से दर्शा दर्शाया जाता है। मीटर लाइन, रेल लाइन की जो मीटर लाइन रहती है वो इस तरीके की होती है। रेलवे स्टेशन को देखिए इस तरीके से दर्शाया जाता है और यहाँ पे आर और एस लिखा जाता है, ठीक है। अगर हमको ये सब याद रहेगा तो हम मानचित्र को बहुत अच्छे से मानचित्र का अध्ययन कर सकते हैं। सड़कों को, सड़कें दो प्रकार की होती हैं, पक्की सड़क, कच्ची सड़क। पक्की सड़क के लिए देखिए इस प्रतीक का उपयोग किया जाता है और कच्ची सड़क के लिए ऐसी इस प्रतीक का उपयोग किया जाता है। सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा इस तरीके से दर्शाया जाता है। राज्यों, राज्य की जो सीमा होती है उसको ये देखिए आप देख रहे हैं यहाँ पे, और जिलाओं की जो सीमा होती है उसको ऐसे लाइनों से दर्शाते हैं। देखिए नदियों के लिए यह चिन्ह का उपयोग किया जाता है, कुओं के लिए इस तरीके का प्रतीक उपयोग किया जाता है, ठीक है। अब आइए देखते हैं हम, ये एक सुंदरपुर गांव है और इसके आसपास का क्षेत्र है।
अब इस मानचित्र में हम देखते हैं कि सुंदरपुर में क्या-क्या चीज है। बच्चों, इसके अलावा अगर आप ये सुंदरपुर गांव के मानचित्र को देख करके समझना जान जाएंगे, पढ़ना जान जाएंगे, तो आप किसी भी देश या दुनिया में किसी भी शहर को बैठे-बैठे ही उसके बारे में आप अपने घरों में अगर आपके पास मानचित्र है तो आप जान सकते हैं कि उस राज्य में, उस देश में कहाँ पर क्या-क्या स्थित है। देखिए बच्चों, ये सुंदरपुर गांव का मानचित्र है, है ना। अब देखिए यहाँ पे क्या-क्या दिख रहा है आपको, बताइए तो। सुंदरपुर गांव में यहाँ पे आपको विद्यालय दिख रहा है, दिख रहा है ये विद्यालय
जी।
है ना। अब ये काहे का प्रतीक है, ये प्रतीक काहे का है बताइए तो। इधर देखिए इसमें, हाँ बहुत अच्छे, यानी कि सुंदरपुर गांव में यहाँ पे मंदिर स्थित है।
मंदिर का।
और मंदिर के, हाँ मंदिर के पास में क्या स्थित है?
नदी।
वेरी गुड, है ना। अब देखिए ये ये काहे का प्रतीक है सुंदरपुर गांव में, यहाँ पे क्या है?
तालाब।
हाँ तालाब है, है ना। और यहाँ पे और क्या चीज है सुंदरपुर गांव में? वसंतपुर के पास में क्या है?
मंदिर है शायद।
नहीं बेटा, देखिए ये मस्जिद, मस्जिद का प्रतीक ऐसा होता है, ठीक है। ये देख रहे हैं ना, ये मस्जिद का प्रतीक है, ठीक है।
जी।
और ये
जी।
गिरजाघर का प्रतीक है। देखिए सुंदरपुर गांव में गिरजाघर भी है,
जी।
ठीक है। अब उसके अलावा और क्या क्या दिख रहा है?
जी।
देखो एक रेलवे स्टेशन भी, ये दिख रहा है रेलवे स्टेशन आप लोगों को, है ना।
जी।
सुंदरपुर गांव में पोस्ट ऑफिस दिख रहा है क्या कहीं पे?
Post office.
हाँ,
जी।
पोस्ट ऑफिस को पीओ लिखते हैं, ठीक है। पोस्ट एवं टेलीग्राम ऑफिस को पीटीओ लिखते हैं और पुलिस स्टेशन को पीएस लिखते हैं। तो क्या क्या है सुंदरपुर गांव में? ये क्या दिख रहा है? पीएस। पीएस क्या होता है?
पी है।
पुलिस स्टेशन, ठीक है। मतलब सु, हाँ सुंदरपुर गांव में पुलिस स्टेशन भी है।
पुल।
और क्या है? ये देखो यहाँ पे पीटीओ भी है, मतलब पोस्ट एवं टेलीग्राफ ऑफिस भी है। आया समझ में कैसे देखा जाता है मानचित्र?
जी मैम।
चलिए अब जानते हैं बच्चों रेखा चित्र के बारे में। रेखा चित्र एक आरेखण है। जैसे कि मानचित्र होता है, मानचित्र में भी आरेखण होता है, लेकिन उसमें दूरी, प्रतीक, इन सब का हम ध्यान रखते हैं, है ना। रेखा चित्र भी उसी तरीके का आरेखण है, लेकिन ये पैमाने पर आधारित नहीं होता है। मानचित्र किस पे आधारित होता है? पैमाने पर। मतलब मानचित्र बनाते समय हमको ये ध्यान देना पड़ता है कि जो वास्तविक दूरी है वो बदल ना जाए, लेकिन रेखा चित्र में हम वास्तविक दूरी को बदल सकते हैं। ये पैमाने पर आधारित नहीं होता, ये याददाश्त के आधार पर बनाया हुआ एक चित्र होता है, आरेखण चित्र होता है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए आप अभी एक कमरे में हैं, तो आप उस कमरे को देख रहे हैं, उस कमरे पे कहाँ कहाँ क्या क्या चीज रखी हुई है। अब आपको उस कमरे को रेखा चित्र के माध्यम से क्या करना है, दर्शाना है।
जी।
तो आप क्या करेंगे, कागज पर एक डब्बा बना लेंगे, है ना। फिर उस कमरे में क्या क्या चीज है, कहाँ पे अलमारी है, कहाँ पे बक्सा रखा हुआ है, कहाँ पे मेज है, ये सब आप लिख देंगे। यानी कि आपको जो जो चीज याद रहेगी कहाँ कहाँ पे रखा हुआ है, आप अपने अनुमान से लगभग उन उन चीजों को वहाँ वहाँ पे आप दर्शा देंगे। कभी-कभी किसी क्षेत्र के एक कच्चे आरेखण की आवश्यकता होती है, वहाँ के एक स्थान को दूसरे स्थान के सापेक्ष दिखाने के लिए, है ना, जैसे अभी मैंने आपको बताया। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि आपको आपके मित्र के घर जाना है और आपको रास्ते की जानकारी नहीं है, ठीक है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे, आपका जो मित्र रहेगा वो आपको अपने घर का रास्ता बताएगा। तो रास्ता बताने के लिए वह एक कच्चा आरेखण बना सक बता सकता है बना करके, यानी कि उसको कागज में रेखा की मदद से क्या कर सकता है, बता सकता है कि जब तुम अपने घर से निकलोगे तो निकल करके इधर से हमको इधर चलना है, बाएं तरफ मुड़ना है या दाएं तरफ मुड़ना है, यहाँ मंदिर मिलेगा, यहाँ पे मस्जिद मिलेगा, है ना। तो इसी कच्चे आरेख को बिना पैमाने की सहायता से खींचा जाता है और उसी को ही रेखा चित्र, मानचित्र कहा जाता है।
बच्चों, अब हम जानते हैं खाका के बारे में। एक छोटे क्षेत्र का बड़े पैमाने पर खींचा गया रेखा चित्र खाका कहा जाता है या खाका कहलाता है, ठीक है। इसमें क्या किया जाता है, खाके में एक छोटे से क्षेत्र को बहुत बड़े से पैमाने पे रेखा चित्र के द्वारा दर्शाया जाता है, उसे खाका कहा जाता है। एक बड़े पैमाने वाले मानचित्र से हमें बहुत सी जानकारियां प्राप्त होती हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनमें हम कभी-कभी जानना, जिन्हें हम कभी-कभी जानना चाहते हैं, जैसे किसी कमरे की लंबाई एवं चौड़ाई, जिसे मानचित्र में नहीं दिखाया जा सकता है, है ना। मानचित्र में आपको क्या दिखाया जाएगा, आपके गांव के बारे में अगर दिखाया जाएगा तो वहां पे लिखा होगा कि ये रेशमा का घर है, ये करीम का घर है, है ना। लेकिन ये दिखाया जाएगा क्या कि ये इसका घर है तो इसके घर में इतने कमरे हैं, इतना बड़ा सा आंगन है, यह सब जानकारी नहीं होती है। तो इसी तरीके से उसके घर की या उसके कमरे की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, यह सब भी मानचित्र में दर्शाया नहीं जा सकता है। उस समय हम लोग बड़े पैमाने वाला एक रेखा चित्र खींच सकते हैं जिसे खाका कहा जाता है। तो मानचित्र में जैसे कि करीम का घर था, करीम के घर में कितने कमरे हैं, कितना बड़ा आंगन है, उन कमरों की लंबाई चौड़ाई क्या है, है ना। यह सब दर्शाने के लिए हम क्या बनाते हैं, क्या बनाते हैं बताइए बच्चों, खाका बनाते हैं, ठीक है। आइए बच्चों कुछ अभ्यास के प्रश्न करते हैं। वृक्षों के वितरण को दिखाने वाले मानचित्र हैं भौतिक मानचित्र, थीमेटिक मानचित्र, राजनीतिक मानचित्र। क्या बोला जाता है, कौन से मानचित्र में वृक्षों के वितरण को दिखाया जाता है? भौतिक मानचित्र में। इसका सही उत्तर होगा भौतिक मानचित्र। प्रश्न दो, नीले रंग का इस्तेमाल किसे दिखाने में किया जाता है? अभी मैंने बताया, बताइए तो नीले रंग से किसको दर्शाया जाता है मानचित्रों में? जलाशयों को, पर्वतों को, या फिर किसको दर्शाते हैं?
झील।
जलाशयों को दर्शाते हैं क्या कि पर्वतों को दर्शाते हैं या मैदानों को दर्शाते हैं? नीले रंग से। अभी एक मानचित्र में आपने बताया था ना, नदी कौन से कलर की थी?
नीला।
थी ना? और उसमें जो तालाब था वो कौन से कलर का था? है ना? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? क्या होगा?
नीला।
सही उत्तर जलाशय होगा बेटा। ठीक है, जलाशयों को क्या किया जाता है?
जी मैम।
नीले रंग से दर्शाया जाता है। दिक्सूचक का उपयोग किया जाता है। क्यों किया जाता है दिक्सूचक का उपयोग? प्रतीकों को दिखाने के लिए, मुख्य दिशा का पता लगाने के लिए या दूरी मापने के लिए। दिक्सूचक के बारे में भी मैंने बताया है। उससे क्या किया जाता है दिक्सूचक से? जो मुख्य दिशा होती है उसका पता लगाया जाता है। अगला प्रश्न है, पैमाना आवश्यक है। काहे के लिए आवश्यक है पैमाना? मानचित्र के लिए, रेखा चित्र के लिए या फिर प्रतीकों के लिए? पैमाने पर आधारित क्या होता है? पैमाने पर आधारित मानचित्र होता है। ठीक है, तो पैमाने पर आधारित क्या होता है? मानचित्र होता है। इसका सही उत्तर का होगा मानचित्र। चलिए बच्चों, अब आप अपने गृह कार्य के प्रश्न को लिखिए। हमेशा मैं आपको गृह कार्य के प्रश्न में प्रश्नों के उत्तर ढूँढने बोलती थी, अब आपको यहाँ पे प्रश्नों के उत्तर नहीं ढूंढना है। ठीक है, आप लोग चित्रकारी करते हैं कि नहीं?
करते हैं।
करते हो ना? तो अब आप लोगों को चित्रकारी करना है, ठीक है, गृह कार्य में।
जी।
देखिए प्रश्न एक है, अपनी कक्षा के कमरे का रेखा चित्र खींचे तथा उस कमरे में रखे सामान जैसे शिक्षक की मेज, ब्लैक बोर्ड, डेस्क, दरवाज़ा तथा खिड़कियों को दिखाएँ। अब आपको चित्रकारी करना है, ठीक है? एक ऐसा रेखा चित्र बनाइएगा आप लोग पेज में, पन्ने में, कि आपके कक्षा के कमरे में जो शिक्षक की मेज रहती है, शिक्षक की कुर्सी भी रहती है, ब्लैक बोर्ड है, डेस्क है, दरवाज़ा है और खिड़कियाँ हैं, ये सब दर्शाना है, ठीक है? और उसमें आप लोग कलर भी करिएगा, रंग भी आप लोग भरिएगा, ठीक है? प्रश्न दो है, अपने स्कूल का एक रेखा चित्र खींचें एवं निम्नलिखित को दर्शाएँ। बच्चों, आपको स्कूल का भी एक रेखा चित्र बनाना है, ठीक है? और उसमें आप क्या क्या बनाएँगे? प्रधान अध्यापक का कमरा बनाएँगे, अपने वर्ग का कमरा बनाएँगे, मतलब आप कौन सी कक्षा में हैं, अपनी कक्षा का कमरा बनाइएगा। आपके स्कूल में खेल का मैदान होगा, पुस्तकालय होगा, कुछ बड़े पेड़ भी होंगे आपके स्कूल में, वो भी आप दर्शाइएगा। पीने के पानी के स्थल को भी दर्शाइएगा। लिख लिए बेटा आप लोग प्रश्न गृह कार्य के।
जी।
चलिए अब हम मिलेंगे अगली कक्षा में फिर से एक नए अध्याय के साथ, ठीक है?
जी। Bye ma'am.
बाय बेटा।
बाय।